अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है vanity बनाने के मुकम्मल तरीक़ाकार के बारे में। ये आप देख सकते हैं खूबसूरत vanity, इसको कैसे तैयार किया जाता है, इसका मुकम्मल तरीक़ाकार क्या है और कौन कौन सी चीज़ें हमें चाहिए होती हैं। इसके अलावा vanity का साइज़ क्या रखना चाहिए, vanity की हाइट क्या होनी चाहिए फ़र्श से, और इसके अलावा vanity बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो मुकम्मल वीडियो देखिएगा ताकि आप लोगों को vanity बनाने का मुकम्मल तरीक़ाकार समझ आ जाए। और इसके अलावा ये जो vanity होती है, आम बाज़ारी जो vanity होती है उससे कई गुना ज़्यादा मजबूत और देर पा होती है। तो चलें स्टार्ट करते हैं और ये vanity बनाने की जो मुकम्मल लागत है या तरीक़ाकार है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले जी एक ये आप लोगों को कंक्रीट की स्लैब नज़र आ रही होगी, सेंटर में सुराख है। तो इस स्लैब का जो आप लोगों ने साइज़ रखना है, यहाँ से इस तरह आप लोगों ने इसकी जो चौड़ाई रखनी है वो 21 इंच आप लोगों ने इसकी चौड़ाई रखनी है, ठीक है। ये आप लोगों ने टाइल्स लगाने के बाद नीचे कॉलम करके आप लोगों ने ये बना लेनी है। और इसका जो फ्रंट रखना है वो आप लोगों ने 35 इंचज़ रखना है, 35 इंच, और मार्बल लग के ये मुकम्मल तीन फीट की तैयार हो जाएगी। और इसकी जो आप लोगों ने नीचे फ्लोर से हाइट रखनी है वो आप लोगों ने 34 इंचज़ रखनी है, ठीक है। और 34 इंच आप लोगों ने इसकी हाइट रखनी है नीचे फ्लोर से। और आप देख सकते हैं ये कॉलम आप लोगों ने करके इस तरह आप लोगों ने इसके बाद इसके ऊपर मार्बल लगाना है जी। तो इसके ऊपर आप लोग देख सकते हैं मार्बल लग चुका है। मार्बल आप कोई भी कलर का लगा सकते हैं, आप इसमें ब्लैक ग्रेनाइट लगा सकते हैं, वाइट, सुपर वाइट, कोई भी मार्बल आप लगाना चाहें लगा सकते हैं जी। तो मार्बल लगाने के बाद इसके बाद इसका जो अगला प्रोसेस होता है वो इसके सेंटर में सुराख करना होता है, जिसमें हम बाउल रखते हैं, vanity बाउल। दो तरह के vanity बाउल मिलते हैं, एक इसके ऊपर रखा जाता है और एक नीचे आप इसके अंदर फिक्स कर लेते हैं। तो अभी हम इसके अंदर सुराख करके बाउल को रखते हैं जी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर सेम vanity बाउल के मुताबिक सुराख करके vanity बाउल को एडजस्ट कर दिया गया है और हमारी जो vanity है उसकी शक्ल आप लोगों को नज़र आ रही होगी कि वो बनना शुरू हो गई हुई है। इसके बाद इसके जो राइट पे और फ्रंट पे ये हम लगाते हैं, जिसको हम टक्कर बोलते हैं फ्रंट पे, ताकि जो हमारी जो नीचे कंक्रीट की स्लैब है उसको छुपाया जा सके। तो ये आप किसी भी डिज़ाइन में फ्रंट की जो है इससे भी vanity की खूबसूरती बढ़ जाती है। तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं कि ये कैसे लगाई जाती है जी। तो ये आप देख सकते हैं मार्बल वालों से ही आप लोगों ने फ्रंट की ये जहाँ से मार्बल ख़रीदना है vanity का, उससे आप लोगों ने ये बनवा लेनी है साइज़ के मुताबिक, और वो आप लोगों की इधर washroom में आके इसको एडजस्ट भी कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं हमने सेंटर में एक वाइट कलर की पट्टी चूज़ की है, नीचे फिर ब्लैक, और इस तरह ये आप लोगों ने फ्रंट पे और इसी तरह राइट साइड पे जो जगह है उधर आप लोगों ने ये लगा के अभी आप लोगों को दिखाते हैं लगाने के बाद कैसी लुक आती है।
जी तो आप देख सकते हैं हमारी जो vanity है वो साफ़ सुथरी रेडी हो चुकी है। हमारी जो फ्रंट की टक्कर्स हैं वो भी लग चुकी हैं और नीचे ये मिक्सचर के दो पॉइंट्स ठंडे और गर्म पानी का और ये है जी खारिज जो पानी हमारा जाएगा ड्रेन का ये पाइप है। ठीक है तो ये हमारी vanity रेडी हो चुकी है। vanity का जो काम है वो रेडी हो चुका है। यहाँ पे हमारी vanity मिक्सचर आएगी जहाँ से पानी वगैरह आएगा। सामने मिरर लगा सकते हैं, डिफरेंट एसेसरीज़ जो आप लोगों ने यूज़ करनी हो अब इस vanity में washroom के इर्द गिर्द सामने मिरर लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत vanity तैयार हो चुकी है और ये एक मजबूत vanity जिसे हम बोलते हैं वो है। ना इस ये पानी से ख़राब हो, ना किसी भी किस्म की इसमें कोई परेशानी नहीं है। तो आप अपने washroom में इस तरह की vanity तैयार करवाएं ताकि आप लोगों को मजबूती भी हो और vanity की जो खूबसूरती है वो भी कायम रहे। तो इस तरह की आप vanity बना सकते हैं अपने washroom में। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो ये पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की डिफरेंट वीडियोस आप लोगों तक पहुँच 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 सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।